Hello everyone, welcome to the Data Monk. इस सीरीज़ में हम लोग ये देख रहे थे कि कौन-कौन से राउंड्स होते हैं किसी भी Analytics interview में, और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने राउंड वन को कवर किया था। तो स्टार्ट करने के लिए अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकते हैं। पहला जो राउंड था उसमें हम लोगों का फोकस मोस्टली था SQL और पाइथन की तरफ। ये जो एनालिटिकल, Analytics interview process हम लोग देख रहे हैं वो mostly data analyst, business analyst, senior business analyst, product analyst और कंसल्टेंट टाइप के कंपनीज़ के लिए है, रोल्स के लिए है। तो SQL और पाइथन में आप लोगों ने देखा राउंड वन में कि हम लोगों को कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ज़ीरो टू टू ईयर्स के एक्सपीरियंस पे, टू टू फाइव ईयर्स के एक्सपीरियंस पे और फाइव टू सेवन ईयर्स के एक्सपीरियंस पे। और ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे बताया गया था कि कैसा कैसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और thank you so much for all the likes. हम लोगों ने पिछले वीडियो में टारगेट किया था आठ लाइक का, but we received around twenty one और ट्वेंटी फाइव लाइक्स, तो thank you so much. Interview process पे जब हम लोग वापस जाएँ तो राउंड वन में SQL और पाइथन हम लोग डील करते हैं। उसके बाद राउंड टू में मोस्टली SQL, पाइथन और प्रोजेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन रहता है। इसमें अब डिपेंड करता है आपका कितना राउंड होने वाला है किसी पर्टिकुलर कंपनी में और किस कंपनी का कैसा रिक्वायरमेंट है। इन जनरल कभी ऐसा भी हो सकता है कि प्रोजेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस पे ही सारा पूरा राउंड टू बेस्ड हो, या फिर ये भी हो सकता है कि SQL और पाइथन पे ही हो, लेकिन प्रोजेक्ट तो डेफिनेटली वहाँ पे पूछा ही जाएगा। तो राउंड टू हम लोग डीप डाउन एनालिसिस शुरू करते हैं। यहाँ फिर से टारगेट है हमारा टेन लाइक्स का, पता नहीं आता कितना है, बट डेफिनेटली अगर आप लाइक करोगे तो काफ़ी मोटिवेशन मिलता है हम लोगों को। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली लाइक आप करो या ना करो, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है, कोई भी तरह का क्वेश्चन है कि राउंड वन में कैसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर मेरा interview है फलान कंपनी का, फ्लिपकार्ट का है, मीशो का है, ओला, ओयो, ऊबर, किसी चीज़ का भी है, तो आप एक बार डाल सकते हो उस पर कि क्या प्रोसेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कैसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या फिर कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन है तो वो भी आप डाल सकते हो। राउंड टू में हम लोग देखेंगे SQL, पाइथन और प्रोजेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस ज़्यादा रहता है। ये जो हम लोग एक्सपीरियंस शेयर कर रही है मोस्टली प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी के लिए है। सर्विस बेस्ड कंपनी में काफ़ी डिफरेंट रहता है, उसमें प्रोजेक्ट बेस्ड ही क्वेश्चन रहता है और टेक्निकल बहुत ज़्यादा नहीं पूछा जाता सेकंड राउंड से सेकंड, और इन जनरल तीन चार राउंड में सारा खेल ख़त्म हो जाता है। तो स्टार्ट करते हैं SQL पे। Same as round one, round one अगर कोई भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है तो उसके SQL का राउंड वन काफ़ी अच्छा होता है, और ये मोस्टली आपका ऑनलाइन टेस्ट नहीं रहता है, ये मतलब कि वन ऑन वन interview रहता है, टेलीफोनिक रहेगा या फिर इन पर्सन रहेगा। तो क्वेश्चन आप यहाँ पे स्टैंडर्ड देख सकते हो राउंड राउंड वन के क्वेश्चन का कैसा क्वेश्चन रहता है। और उसके अलावा क्वेश्चन ये भी रहता है कि जैसे आपने किस किस तरह के डैशबोर्ड्स पे काम किया है और उसमें कितने कॉम्प्लिकेटेड क्वेरीज को आप हैंडल किए हो, मतलब कितने मैट्रिक्स का मैट्रिक्स को आप प्रोजेक्ट किए हो या फिर कितने मैट्रिक्स को प्रिपेयर किया है और फिर वो कितने कॉम्प्लिकेटेड थे। क्योंकि इन जनरल ऐसा नहीं होता है कि हम लोग कोई मैट्रिक बनाते हैं वो बस ग्रुप बाई या ऑर्डर बाई ऐसा कुछ कर देने से आ जाता है। काफ़ी लेंदी और कॉम्प्लिकेटेड कोड रहता है तो वो डैशबोर्ड का नॉलेज और अगर आपने उस वैसा कुछ बिल्ड किया है तो वो डेफिनेटली आप अपने रिज्यूमे में भी डालो और उसको मेंशन भी करो अपने interview में। सेकंड कॉम्प्लेक्स और लेंदी क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पे। अब सिक्वल का अब स्टैंडर्ड ऊपर उठ चुका है। अब वहाँ पे ये नॉर्मल क्वेश्चन मैनेजर वाला या फिर सेल्फ ज्वाइन वाला सिंपल सा क्वेश्चन वो राउंड वन में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। राउंड टू में एक क्वेश्चन जो मेरे दिमाग में है, जो कि एक कैंडिडेट से पूछा गया था, वो कुछ ऐसा था कि इसमें टेस्ट किया क्या जा रहा है, इसमें टेस्ट किया जा रहा है कि आप कितने तरह के डेटा टाइप और को हैंडल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ मान लो कोई होटल आईडी है वन टू थ्री फोर और उसका चेक इन चेकआउट टाइम दिया हुआ है एरे में, एरे में दिया हुआ है और उसका हम लोगों को बस ये निकालना है कि पर होटल के अक्रॉस कितना स्टे है या फिर डेट वाइज क्या स्टे है। तो इसमें क्या होता है कि अगर आप इस तरह के डेटा पॉइंट्स को नहीं हैंडल किए रहते हो, इस तरह के टेबल्स को नहीं हैंडल किए रहते हो, तो आपको पता नहीं रहता है कि एरे को हैंडल कैसे करना है, या फिर जेसॉन अगर दिया हो तो उसको कैसे हैंडल करना है, या फिर कोई दूसरे तरीके का डेटा टाइप है तो उसको कैसे हैंडल करते हैं। तो एक बार आप ये देख लो, इसको इन जनरल एक्सप्लोड करके करते हैं, ये एक्सप्लोड हो जाता है, मल्टीपल रोज़ में आ जाएगा और उसके बाद आप इसको लीड या लैग लगा के और पार्टीशन करके स्टेज निकाल स्टेज निकाल सकते हो। तो अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन, अगर आप अपने अप्रोच को शेयर करना चाहते हो तो डेफिनेटली कमेंट करके उसको चेक कर सकते हो। हम लोग हर एक वीडियो पे आए हुए कमेंट को डेफिनेटली रिप्लाई करते हैं, सो आप ट्राई करके बता सकते हो। आप ये तो डेफिनेटली ट्राई करो कि कुछ क्वेश्चन ऐसे सॉल्व करो जिसमें जेसॉन का यूज़ हो, कुछ ऐसे जिसमें डेट को एक्सटेंसिवली यूज़ किया गया हो, डेट के डिफरेंट टाइप के डिफरेंट टाइप के फॉर्मेट्स को, जैसे टाइम स्टैम्प हो गया या फिर यूनिक्स टाइम स्टैम्प हो गया, कैसे कैसे इपॉच टाइम स्टैम्प को कैसे डील करते हैं। क्योंकि हम लोगों के पास जो डेट रहता है या फिर जो टाइम स्टैम्प रहता है वो बहुत ही मुश्किल हो कि आपको वो डेट पे कि ऐसे one one two zero two one type नहीं मिलता है, वो कभी थर्टीन बिट मिलेगा या फिर कुछ एक अल्फ़ा एक न्यूमरिक कैरेक्टर रहता है, सिक्सटीन लेंथ का हो सकता है, थर्टीन लेंथ का हो सकता है। तो उसको कैसे डील करते हैं ये ज़रूरी जानना, और एरे को कैसे यूज़ करते हैं, कैसे उसको एक्सप्लोर करके हम लोग अपने डेटा को ले सकते हैं। सेकेंड पार्ट आ गया पाइथन। तो सिक्वल पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो thirty to forty percent of the question, definitely इतना तो कर ही सकते हो। फिर आ जाता है आपको ten to twenty percent question आ सकता है पाइथन पे। अगर आपका कोई प्रोजेक्ट पाइथन पे है तब उससे क्वेश्चन तो आप डेफिनेटली ये एक्सपेक्ट कर सकते हो क्वेश्चन। पैंडाज और नमपाई का बेसिक पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं है कि हाँ बहुत एक्सटेंसिवली पूछा जाएगा कि हाँ पैंडाज क्या होता है, नमपाई क्या होता है, इसको बेसिक ही रखना है। बट अदर लाइब्रेरीज में आप थोड़ा और एक्सप्लोर कर सकते हो, मोर एक्सप्लोरेशन is needed, क्योंकि ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम लाइब्रेरी है या फिर रेगुलर एक्सप्रेशन है या फिर कोई भी साइकिट हो गया, ये सबको अगर आप यूज़ किए हो तो बहुत ही अच्छा और आप उसको अपने रिज्यूमे में भी मेंशन कर सकते हो और इंटरव्यू के दौरान भी मेंशन कर सकते हो। पाइथन में अब वैसा क्वेश्चन जैसे राउंड वन में क्वेश्चन था कि आपको पैलिंड्रोम, फैक्टोरियल और ये थर्टी फोर्टी लीट कोड, वो सब क्वेश्चन नहीं आएगा। अब आएगा क्वेश्चन प्रोजेक्ट बेस्ड कि आप लोग कैसा काम किए हो इसमें। प्रोजेक्ट ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। राउंड वन में I am not sure कि कितना ज़्यादा हेल्पफुल होगा। कई कई बार होता है कि प्रोजेक्ट राउंड वन में ही बहुत एक्सटेंसिवली पूछा जाता है, बट इन जनरल ऐसा नहीं होता है। फर्स्ट एक बार सेटर राउंड होता है जिसमें आपको आपका टेक्निकल स्किल पे ही कॉन्सेंट्रेट किया जाता है, लेकिन सेकंड में आपको प्रोजेक्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस रहता है। आपका एक्सपीरियंस अगर ज़ीरो टू वन ईयर हो तो आप थोड़ा सा लाइट ले सकते हो यहाँ पे, लेकिन वन टू थ्री या फिर थ्री टू फाइव ईयर्स में तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके प्रोजेक्ट कैसे हैं। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है, जो जो पॉपुलर नोशन है वो ऐसा होता है कि मशीन लर्निंग का प्रोजेक्ट अगर आपके पास नहीं है तो आप Analytics डोमेन में अप्लाई नहीं कर सकते हो या फिर वो बहुत ज़रूरी है, ऐसा ऐसा नहीं है। देखो रियलिटी यही है कि किसी भी बंदे के पास थर्टी फोर्टी परसेंट से ज़्यादा तो पॉसिबल ही नहीं है कि मशीन लर्निंग का हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस हो और प्लस वो डिप्लॉयमेंट तक सब कुछ किया हो। और इंडिया में या फिर अभी के सिचुएशन में रिपोर्टिंग पे सबसे ज़्यादा फोकस रहता है। Not because it's easy, ऐसा नहीं है कि बहुत ही आसान होता है रिपोर्ट करना या मैट्रिक बनाना, लेकिन रीज़न ये है कि यहाँ ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, रिपोर्ट क्रिएट करना वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है क्योंकि आपको कई तरह के बिजनेस स्टेक होल्डर से बात करना होता है, फिर उनके लॉजिक को अपने कोड में इनकॉर्पोरेट करना होता है, उस कोड को ऑप्टिमाइज़ करना होता है ताकि वो रियल टाइम पे परफॉर्म कर सके और नंबर्स एक्यूरेट हो। ये सारा चीज़ सुनने में भी आपको लगे कि यार लिखना तो सिर्फ SQL का कोड ही है, फिर पाइथन पे पुल के करके ही लिखना है, लेकिन ये एक्चुअली जब आप कोई भी प्रोजेक्ट देखोगे, अगर आप एक्सपीरियंस किए हो तो आपको पता होगा कि कोड्स काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रहते हैं और यहाँ पे लॉजिक आपको आपको बस ये नहीं बताना होता कि चार मैट्रिक्स पे काम किया या छः मैट्रिक पे, वो काफ़ी डिटेल में जाएंगे। अगर आप ये बोलते हैं कि छः मैट्रिक का एक डैशबोर्ड डैशबोर्ड बनाए हैं तो वो लोग हर एक मैट्रिक मैट्रिक वाइज वो लोग डिटेल में जाके पूछते हैं कि इस मैट्रिक में क्या है, इसको ऐसे ही क्यों सॉल्व किया, इसमें और कौन सा तरीका हो सकता है, और आप उम्मीद भी नहीं कर सकते कितने डिटेल में ये जा सकता है, ये डिस्कशन जा सकता है। एडहॉक रिक्वेस्ट अगर आपके पास है तो आप बता सकते हो कि multiple type of ad hoc request रहते थे, जैसे कैंपेन रिलेटेड क्वेरीज रहता था, क्लिक स्ट्रीम डेटा पे क्लाइंट के क्लाइंट का जो क्वेश्चन रहता था उसको हम लोग सॉल्व करते, बट ये लोग ज़्यादा डिटेल में जाते नहीं अनलेस एंड अनटिल आपका आने वाले कंपनी में भी वैसा ही काम हो।
ये तीनों मोर और लेस आपका सेवेंटी एट्टी परसेंट तो कवर कर ही देता है। इसके बाद जो आता है वो है business request gathering, documentation, team leading experience. ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट इसको भी हम लोग एक बार समझ लेते हैं ताकि अगर इस पर कुछ क्वेश्चन है तो आप उसको आंसर कर सको। अब देखो ये समझो कि इसका ज़रूरत क्या है। अगर आप टेक्निकल लाइन में हो तो आप फिर इसको थोड़े से मतलब कि अच्छे नज़र से नहीं देखोगे कि यार बिजनेस रिक्वेस्ट गैदर करना होगा, डॉक्यूमेंटेशन का कौन बात करता है, या फिर टीम लीडिंग या प्रोजेक्ट लीडिंग क्वेश्चंस क्या हो सकता है, ज़रूरत क्या है इसको जानने का, अगर जो आता है वो बोल बोल देंगे। बट आपको ये पता होना चाहिए कि Analytics एक ऐसा डोमेन है जो कि एक मिक्सचर है टेक्निकल रोल का, आपके बिजनेस साइड के रोल का और आपके इंजीनियरिंग साइड के रोल का। तो जब टेक्निकल बोल रहे हैं तो वो अभी ये मेंशन कर रहे हैं जो भी Analytics टूल आप यूज़ कर रहे हो या फिर SQL पाइथन जो यूज़ कर रहे हो, तो इन तीनों का मिक्सचर है। तो आपको सबसे पहले मतलब हमारे टीम में काफ़ी ऐसे लोग हैं, इनफैक्ट मैंने भी कई जगह कई बार ऐसे प्रोजेक्ट पे काम किया जहाँ पे तीस तीस चालीस चालीस मैट्रिक्स या साठ साठ मैट्रिक्स मैट्रिक्स को प्रिपेयर करना होता था। अब इन मैट्रिक्स को आप अपने मन से आप इसका लॉजिक नहीं प्रिपेयर कर सकते, आपको बिजनेस से इन इन लाइन होके ही इन लॉजिक्स को क्रिएट करना होता है। और जब आप बिजनेस इन लाइन होते हैं या फिर बिजनेस से जब बात करते हो, बिजनेस टीम से जब बात करते हो, तो आपको पता चलता है कि उनके लॉजिक में और डेटा जो पॉसिबल है जो आप दे सकते हो उसमें भी थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। तो ये सारा कम्युनिकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है जब भी आप किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करते हो। तो बिजनेस रिक्वेस्ट गैदरिंग पे अगर आपने काम किया या फिर अगर आप कोई डैशबोर्ड बनाया हो या फिर कोई माइग्रेशन पे काम किया हो तो उसमें जो कम्युनिकेशन रहता है उसको भी आप मेंशन कर सकते हो। इस interview में हो सकता है कुछ क्वेश्चंस पे रहे कि आप कैसे मैनेज करते हो किसी एक बिजनेस रिक्वेस्ट को, तो वो आप देख सकते हो। Documentation, software life cycle, documentation जिसको फिर आपको लगेगा कि यार डॉक्यूमेंटेशन का कौन मेंशन करता है, लेकिन अगर आपने डॉक्यूमेंटेशन किया या फिर आपको अच्छा एक्सपीरियंस डॉक्यूमेंटेशन का तो आप डेफिनेटली उसको मेंशन कर सकते हो। यहाँ पे फ़ायदा ये होता है कि कोई भी ऐसा इंसान ज़्यादा फेवरेबल होता है जो एक मेथडोलॉजिकल वे में किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करें। जैसे पहले वो रिक्वेस्ट को गैदर कर रहा है, फिर SQL या पाइथन को यूज़ करके उन मैट्रिक्स को क्रिएट कर रहा है और मीन वाइल उसका डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट कर रहा है। यहाँ जो भी इशू आ रहा है, जो भी अगर प्रोडक्ट बन रहा है उसके सॉफ्ट उसको कंप्लीट एक लाइफ साइकिल को फॉलो कर रहा है। ये सबको अगर आप करने का अगर आप अपने आप को प्रोजेक्ट करते हो कि आपको इन सब चीज़ों का एक्सपीरियंस है तो एक अच्छा केस बनता है आपको एक लीड के पोजीशन के लिए, या फिर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलता है या अपॉर्चुनिटी मिलता है जिससे आप उस अपॉर्चुनिटी को इनकैश कर सकते हो। टीम लीडिंग और प्रोजेक्ट लीडिंग अगर एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो इसको भी मेंशन करना बहुत ज़रूरी है कि आप कैसे कैसे टीम को लीड किए, कैसे बिजनेस रिक्वेस्ट को गैदर किए और कितने टाइम में या फिर कितने एफिशिएंटली उस चीज़ को प्रेजेंट किए या फिर रिपोर्ट किए। तो इन टोटल राउंड टू को अगर सम अप करें तो ऐसा होता है कि प्रोडक्ट बेस्ड और सर्विस बेस्ड में बहुत बहुत ही डिफरेंट डिफरेंस होता है। सर्विस बेस्ड में क्वेश्चन मोस्टली प्रोजेक्ट पे रहेगा with very little emphasis on SQL और पाइथन, उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। प्रोडक्ट बेस्ड में आपके टेक्निकल नॉलेज को बहुत अच्छे से परखा जाएगा, प्लस प्रोजेक्ट ऐसा रहेगा जिसमें आपको बस ये नहीं बताना कि टीम हैंडल किया या नहीं किया। जैसे अगर आपको सर्विस बेस्ड कंपनी रहता है तो आप प्रोजेक्ट में टीम हैंडलिंग ही बता देते हो या डॉक्यूमेंटेशन बता देते हो तो आपका आधा काम हो जाता है। बट यहाँ जब प्रोजेक्ट का बात करें तो वो टेक्निकल है। यहाँ पे अगर आप प्रोजेक्ट बात कर रहे हो तो यहाँ बिजनेस रिक्वेस्ट और डॉक्यूमेंटेशन में बहुत ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ये बता दो कि कौन को कैसा प्रोजेक्ट है को आप कंप्लीट किए, उसके सक्सेस मैट्रिक्स क्या था, उससे क्या इम्पैक्ट हुआ, कितना चेंज आया, ये सारा क्वेश्चन अगर आपके पास है किसी प्रोजेक्ट को रिलेटेड तो आप उसको रख सकते हो। मशीन लर्निंग पे बहुत ज़्यादा ये सोचने का ज़रूरत नहीं है कि मशीन लर्निंग का अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो फिर कैसे आगे बढ़ें या फिर कोई कोर्स कर लेते हैं। अगर कर लो तो अच्छा है, उसमें कोई मना नहीं है, बट अगर नहीं भी करते हो तो वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपका रिपोर्टिंग का एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है तो आप Analytics डोमेन में काफ़ी अच्छे से ग्रो कर सकते हो। डेफिनेटली हेल्प करेगा मशीन लर्निंग या फिर डेटा इंजीनियरिंग साइड से अगर आपको एक्सपीरियंस मिले तो। लेकिन अगर एट प्रेजेंट आपके प्रोजेक्ट में नहीं है तो आप ये पिच कर सकते हो कि एट प्रेजेंट मेरे परव्यू में ये सारे चीज़ नहीं थे, बट बाकी सब जो भी आपके, आपको बेसिकली अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स पे खेलना है। तो ये वीडियो में राउंड टू को हम लोग कंप्लीट कवर किए। राउंड थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा, रहेगा जिसमें हम लोग एक दो केस स्टडी को हेड टू टू पूरा सॉल्व करने का ट्राई करेंगे और फिर हायरिंग मैनेजर राउंड ट्राई करेंगे कि अगले उसी थर्ड वीडियो में ये कंप्लीट कर लें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आपको टारगेट पता ही हमारा, कहाँ गया टारगेट, टारगेट कहाँ गया, ठीक है, टारगेट एट लाइक्स था यार, टेन लाइक्स था, सॉरी टेन लाइक्स टारगेट था, उसको भूलना नहीं है। और हाँ, डेफिनेटली अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो इस राउंड से रिलेटेड, पिछले राउंड से रिलेटेड, Data Monk से रिलेटेड, कोई भी तरह का क्वेश्चन हो तो आप उसको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.